हेलो फ्रेंड्स वागत है आपका हमारी यूट्यूब चैनल इस्टेडी विद प्रिया में आज हम विलोम शब्दों की तरती शंखला देखेंगे हमारा पहला विलूम शब्द है चेंचल चेंचल का होता है स्थिर क्या होता है इस्थिर या एकागर चित का होता है संयुद चेतन अचेतन चित और संयुद ये इंपोर्टेंट है इसे आप नोट कर लीजिएगा अगला हमारा है चाटुकार चाटुकार का होता है स्वाभी मानी अगला हमारा है चिरंतर चिरंतन का होता है नश्वर छल का विलोम शब्द होगा निश्छल छादन का विलोम शब्द प्रकाशन छादन इंपोर्टेंट है अगला है हमारा छाया छाया का क्या है आतप यह भी important है, अगला है छिन, छिन का क्या है सनलगन, हमारा अगला विलोम शब्द है छद्म, छद्म का क्या है व्यक्त करना, छाह का क्या है धूप, अगला देखते हैं हमारा क्या है जमीन, जमीन का विलोम आस्मान, जन्यता का विलोम जन्यत्री, जूटा का विलोम कोरा, जागरन का निद्रा, कोरा भी important लगा लिजिएगा जूटा का कोरा जन्गम का होता है स्थावर, वेरी important, जागरत का सुप्थ, जेस्ट का कनिष्ट, जोती का तम, जोतिर में का तमों में, ज्वार का भाटा अगला हमारा है विलोम शब्द त्रिशा का विलोम क्या है त्रिप्ती तीछण का कुंठित या मंद तेजस्वी का विलोम शब्द है निस्तेज त्रिप्त का है अत्रिप्त तर्क पूर्ण तर्क हीन तामसिक का विलोम शब्द सात्विक इंपोर्टेंट है तर्का नुकूलन नामा नुकूल तरका नुकूल का नामा नुकूल अगला है त्याग त्याग का विलोम शब्द होगा भोग तप्त का विलोम शब्द सर्द थल का नभ थोक का फुटकर दयालू का निर्दई आगे देखते हैं हमारे विलोम शब्द क्या है दानी दानी का विलोम शब्द होगा कृपण, दिरगायू, अलपायू, देह का विदे, इंपोर्टेंट है, देह का अधे, देन, लेन, दाता का विलोम शब्द सूम, दास का विलोम शब्द स्वामी, दिव्य का विलोम शब्द अदिव्य, दुष्प्राय का सूप्राय, अगले हम विलोम शब्द है अधीरता धरा का विलोम शब्द गगन नश्वर का विलोम शब्द है अनश्वर नीरुजिता का विलोम शब्द है रुब्नता अगला है नेसरगीक नेसरगीक इंपोर्टेन नेसरगीक का होता है कृतम अगला है नियून नियून का क्या है अधिक निर्दो निर्दोश का सदोश, निर्माल, निर्माल का विलोम विदाश या विध्वन्स, निर्मल, निर्मल का क्या होगा? मलीन, नित्ति का अनित्य, आगे हमारे क्या है प्रशन, निशिद्धी, निशिद्धी का विलोम शब्द होगा विहित, निर्दय का विलोम शब्द सदय, नि का विलोम शब्द प्रशंसा, नीरस का विलोम शब्द सरस, नित्ति का विलोम शब्द अनित्य, नकद का उधार, नर का विलोम शब्द नारी, नवीन का विलोम शब्द प्राचीन, निरामीश इंपोर्टेंट है, निरामीश का होगा सामेश, आगे देखते हैं हमारे, अगल विलोम शब्द होता है निस्तब्द, जोपडी का विलोम शब्द होता है महल, तकसाली का विलोम शब्द सामानी, इंपोर्टेंट, टीका का विलोम शब्द भाशी ये भी इंपोर्टेंट है, ठोस का विलोम शब्द तरल, धं का विलोम शब्द कुधं, धाढस का विलोम क्या है दुष्प्रापे का सुप्रापे द्रिश्य अद्रिश्य यक्ष का विलोम सब्द रक्ष याद्रिश का विलोम शब्द अन्याद्रिश्य यत्र का विलोम शब्द तत्र युक्ति का विलोम शब्द अ युक्ति युक्ति का विलोम शब्द युक्ति हीन युद्ध का विलोम शब्द है शान्ती, दोश मोर्चन अभीशप्ती, द्वन्द का विलोम शब्द है मेल, देवता का विलोम शब्द राक्षस, अगला हमारा है नत, नत का उन्नत, नेकी का बदी, निश पाप का विलोम शब्द है पाप, निद्रा का विलोम शब्द है अनिद्रा या ज आगरन, नूतन का विलोम शब्द है पुरातन, नख का विलोम शब्द शिक, नौकर का विलोम शब्द है मालिक, प्राची, इंपोर्टेंट है प्राची का होगा प्रतीची, प्रले का विलोम शब्द है स्विस्टी, पाश्याति का विलोम शब्द है पूर्वी या पौर्व पुष्टी का विलोम शब्द है छीड या अपुष्टी आगे चलते हैं आगे है धालू का विलोम शब्द हमने देख लिया था समतल था तरून का व्रिद्ध है तन्वी इंपोर्टेंट है तन्वी का विलोम शब्द स्थूल है तंद्रा का विलोम शब्द ज्यागरण त्र अगला हमारा है दूर, दूर का विलोमशब्द पास, दीवा का विलोमशब्द है रात्री, धवल का विलोमशब्द श्यामल, ध्रूव का विलोमशब्द अस्थर, धैरे का विलोमशब्द अधैरे, अगला हम देखते हैं, पुष्ट का विलोमशब्द छीडिया देखें यह हमारे कम से कम 100 होंगे इनको आप एक दुबार देख लीजिएगा यह आपके आगामी आने वाले पिट के एक्जाम के दृष्टी से और आरो ए आरो की एक्जाम में हिंदी का कोई भी पेपर हो किसी भी सब्जेक्ट में हो हिंदी के विलोम शब्द तो वही रहें तो फिर उसको आप देखिए और समझे क्या है और इन्हें याद करने की कोशिश की जिए अब तब तक के लिए धन्यवाद